Kajari Teej 2024 Kajari Teej पर बन रहे हैं कई अद्भुत संयोग, व्रत का मिलेगा दो गुना फल। Hello everyone, welcome back to my channel kunj official our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। कजरी तीज 2024 कजरी तीज पर बन रहे हैं कई अद्भुत संयोग, व्रत का मिलेगा दो गुना फल। कजरी तीज का पर्व बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। ये पर्व हर साल सावन मास के कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि को मनाया जाता है। इस दिन लोग शिव पार्वती की पूजा करते हैं। ऐसी मान्यता है कि इस व्रत को रखने से अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। इसलिए महिलाएं अपने पति की लंबी आयु एवं परिवार की कुशलता के लिए ये व्रत रखती हैं। कजरी तीज का पर्व बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। ये पर्व हर साल सावन मास के कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि को मनाया जाता है। इस दिन लोग शिव पार्वती की पूजा करते हैं। कजरी तीज का पावन पर्व जल्द आने वाला है। इस त्यौहार को हिंदू धर्म की महिलाएं पूर्ण श्रद्धा और पवित्रता के साथ मनाती हैं। ज़्यादातर ये पर्व राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और बिहार में जैसे उत्तरी राज्यों में मनाया जाता है। इस साल कजरी तीज का व्रत 22 अगस्त को रखा जाएगा। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार विवाहित महिलाएं इस दौरान निर्जला व्रत का पालन करती हैं और शिव पार्वती की विशेष पूजा करती हैं। ऐसा कहा जाता है कि इस व्रत को करने से पति की दीर्घ आयु और भगवान शिव और मां पार्वती का आशीर्वाद मिलता है। Kajari Teej 2024 date और शुभ मुहूर्त। हिंदू पंचांग के अनुसार भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि की शुरुआत 21 अगस्त को शाम पाँच बजकर छः मिनट पर होगी। वहीं इस तिथि का समापन अगले दिन यानी 22 अगस्त को दोपहर एक बजकर छियालीस मिनट पर होगा। पंचांग को देखते हुए कजरी तीज का व्रत 22 अगस्त को रखा जाएगा। कजरी तीज 2024 शुभ योग कजरी तीज। वैदिक पंचांग के अनुसार स्वार्थ सिद्धि योग रात दस बजकर पाँच मिनट से अगले दिन सुबह पाँच बजकर पचपन मिनट तक रहेगा। इसके साथ ही अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर अंठावन मिनट से बारह बजकर पचास मिनट तक रहेगा। फिर अमृत काल शाम पाँच बजकर सैंतालीस मिनट से रात सात बजकर तेरह मिनट तक रहेगा। वहीं विजय मुहूर्त पाँच बजकर अड़तालीस मिनट से पाँच बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगा। कजरी तीज व्रत की पूजा विधि। कजरी तीज का व्रत सुहागिन और कुंवारी कन्याएं सुखी वैवाहिक जीवन के लिए करती हैं।
इसके लिए सुबह ब्रह्म मुहूर्त में नहाने के बाद स्वच्छ कपड़े पहनने चाहिए। इसके बाद मंत्र उच्चार के साथ सूर्य देवता को जल अर्पित करें और फिर मंदिर की साफ सफाई करें। पूजा के लिए चौकी पर लाल या पीले रंग का कपड़ा बिछाएं और इस चौकी पर माता पार्वती और शिवजी की तस्वीर या मूर्ति रखें। इसके बाद शिवजी का अभिषेक करें और उन्हें बेलपत्र और धतूरा अर्पित करें। वहीं माता पार्वती को सोलह श्रृंगार की चीज़ें चढ़ाएं। कजरी तीज की कथा का पाठ करें और दीपक जलाकर आरती करें। रात्रि में चंद्रदेव की पूजा करें और उन्हें जल का अर्घ देकर अपना व्रत पूरा करें। पार्वती ने की थी 108 साल की कठोर तपस्या। पौराणिक कथा के अनुसार भाद्रपद के कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि यानी कजरी तीज पर भोलेनाथ ने माता पार्वती को पत्नी के रूप में स्वीकार किया था। माता पार्वती चाहती थी कि भोलेनाथ उन्हें पत्नी के रूप में स्वीकार करें। इसके लिए भगवान शंकर ने माता पार्वती को पहले अपनी भक्ति साबित करने को कहा। शिव को पति रूप में पाने के संकल्प के साथ माँ पार्वती ने 108 साल तक तपस्या कर भोलेनाथ को प्रसन्न किया था। भगवान शिव से माँ पार्वती का जिस दिन उनका मिलन हुआ था, तब से इस दिन को कजरी तीज या कजरी तीज के रूप में मनाया जाता है। इस दिन महिलाएं सुखी और निरोगी वैवाहिक जीवन की कामना के साथ भगवान शिव और माता पार्वती दोनों की पूजा करती हैं। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये Kajari Teej video, please comments करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.